हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है काफ़ी amazing होने वाली है। आज की जो वीडियो है उसको ज़रा सा भी स्किप मत कीजिएगा, और इनकेस अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है एंड तक देखेंगे तभी पसंद आएगी, तो स्किप ज़रा सा भी नहीं करना है। ओके दोस्तों, अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना और कमेंट करके बताना कैसी लगी ये वीडियो। ओके दोस्तों, और दोस्तों अगर इनकेस आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा देना, क्योंकि दोस्तों बेल आइकन को दबाने के बाद आपको नोटिफिकेशन मिला करेगी हमारी अपकमिंग वीडियोस की और हमें मोटिवेशन मिला करेगी for making such wonderful videos. Okay दोस्तों, तो दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं और ये वीडियो को यहां से स्टार्ट करता हूं। दोस्तों कैमरा हम डेली यूज़ करते हैं। कैमरा कहने का मतलब है मोबाइल का कैमरा। जनरली बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी सेटिंग्स होती हैं जिनको आप यूज़ करना नहीं जानते, जिनके बारे में आप नहीं जानते हैं। तो इन सब चीज़ों के लिए मैंने अपना चैनल बनाया है, सारी टिप्स ट्रिक्स और ऐप से आपको रूबरू करा सकूँ। ओके दोस्तों, तो दोस्तों आज मैं आपको कुछ ऐसी बहुत अच्छी सेटिंग्स बताने वाला हूँ कैमरा की, मोबाइल के कैमरा की, जो आपको बहुत अच्छी लगेंगी। ओके दोस्तों, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपके मोबाइल का कैमरा खोलना होगा। ओके दोस्तों, जैसे ही आप मोबाइल का कैमरा खोलेंगे तो आपको क्या है, इस तरीके से मैंने फ्रंट कैमरा नहीं बैक कैमरा खोल रखा है। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। चलिए अभी क्लोज़ कर देते हैं, एक काम करते हैं दोस्तों, अभी इसे क्लोज़ कर देते हैं। तो मैं आपको कुछ बातें बता देता हूँ दोस्तों। दोस्तों इन केस आप किसी ऐसी सिचुएशन में फंस गए हैं जिसमें आपको एक सेकंड के अंदर 20 फ्रेम्स कवर करने हैं, कहने का मतलब 20 फ़ोटो खींचने हैं, तो क्या ये पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है। कैसे पॉसिबल है वो मैं आपको बताऊंगा, जो कि बहुत ही ईजी है, लेकिन आपको शायद पता नहीं होगा। आप कैसे कर सकते हैं within one second you can click up to twenty photos. Okay दोस्तों, कैसे मैं आपको बताता हूँ। ओके दोस्तों, इसके लिए आपको आपके कैमरे को खोलना होगा। दोस्तों देख सकते हैं मेरा ईयरफोन चार्जिंग पे है अभी। ओके दोस्तों, अब मैं चाहता हूँ एक सेकंड के अंदर मैं इसके 20 फ़ोटो खींच सकूँ, तो मुझे क्या करना होगा, यहाँ पे कैमरा का बटन जिससे आप फ़ोटो क्लिक करते हैं, ये आपको बटन दिखाई दे रहा है। ओके दोस्तों, आपको इस पर टैप करके रखना है और जैसे ही आप टैप करेंगे दोस्तों देखिएगा, जैसे ही मैंने इस पर टैप किया और देखिए दोस्तों ये 20 फ़ोटोज़ एक साथ यानी कि 20 फ्रेम्स कवर हो चुके हैं। अब दोस्तों इनकेस आपको ये खोलना है तो आप ये फ़ोटो खोल सकते हैं और जैसे ही आप इस पर टैप करेंगे फ़ोटो पर, यहाँ पे एक आइकन बना हुआ आया है जिसे एक तरीके स्लाइड शो का आइकन भी बोल सकते हैं और देख सकते हैं।
ये किस तरीके से इसने 20 फ़ोटो विद इन वन सेकेंड खींच डाले। कूल है ना दोस्तों? तो इस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसे बर्स्ट शॉट भी बोलते हैं, एज इट्स लिखा हुआ है यहाँ पे, चेक कर सकते आप, चेक कर सकते हैं आप। ओके दोस्तों, तो विद इन वन सेकेंड आप ट्वेंटी फ़ोटोज़ खींच सकते हैं, जो कि काफ़ी कूल है। ओके दोस्तों, अगर इनकेस किसी आपके फ्रेंड को एक ही पोजीशन में फ़ोटो खिंचाना है तो आप ट्वेंटी फ़ोटोज़ एक साथ खींच सकते हैं, जो कि काफ़ी कूल लगेंगे। ओके दोस्तों, अब दोस्तों बात करते हैं कुछ और सेटिंग की। दोस्तों आप किस तरीके से फोकस कर सकते हैं इस चीज़ को। दोस्तों आपको पता है फोकसिंग का बहुत मैटर करता है, अगर आपके पास फ़ोन है और फोकसिंग आपको नहीं आती है तो फोकस करने की एक ऐसी सेटिंग आपको बताता हूँ दोस्तों। आपको बार बार फोकस करना होता है। ओके दोस्तों, क्लिक करके टैप करके, और ये इस तरीके से घूमता रहता है। ओके दोस्तों, बाई चांस किसी का गलती से हाथ लग गया, देन आपका फोकस फिर से ख़राब हो जाता है। तो आप इसे लॉक कर सकते हैं। कैसे लॉक कर सकते हैं? आपको इस पर एक बार टैप करना होगा दोस्तों। ओके दोस्तों, यहाँ पे आप जैसे ही टैप करेंगे और ये चीज़ जो है ये लॉक हो जाती है। इसको आप इजीली लॉक कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, अगर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा यहाँ पे एक मैसेज सा शो हो रहा है जो कि लॉक कर रहा है इस चीज़ को। देखिए दोस्तों, एक सेकंड के लिए आता है और ये लॉक हो जाता है। ओके दोस्तों, जो कि काफ़ी कूल है। ओके दोस्तों, देखिए दोस्तों, अब ये लॉक्ड हो चुका है। अब मैं चाहूँ तो इसे अनलॉक कर सकता हूँ और ये देखिए ये कहीं पे भी नहीं जाएगा। ओके दोस्तों, और जैसे ही अनलॉक करेंगे ये घूमने लग जाएगा, जो कि काफ़ी कूल फीचर है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, apart of the some camera setting, मैं आपको एक ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ जो कि कैमरा की तो नहीं है लेकिन उससे ही मिलती जुलती है। क्या वो सेटिंग है मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको गूगल फ़ोटोज़ पे जाना होगा। गूगल फ़ोटोज़ पे जाने के बाद आपको आपके फ़ोन के बहुत सारे फ़ोटोज़ आपको देखने को मिल जाते हैं। ओके दोस्तों, जो कि काफ़ी कूल लगते हैं। अब दोस्तों इन केस आपके पास कुछ ऐसे फ़ोटोज़ हैं जिनके बारे में आप सर्च करना चाहते हैं कि ये फ़ोटो गूगल पे है या नहीं है, तो आप कैसे पता कर सकते हैं? तो आप क्या कर सकते हैं, गूगल फ़ोटोज़ में जा सकते हैं। ओके दोस्तों, और गूगल फ़ोटोज़ में जाने के बाद उन सब चीज़ों को आप सर्च कर सकते हैं। जैसे कि आप कोई भी फ़ोटो, मैं गूगल फ़ोटोज़ में आ चुका हूँ, ये एक फ़ोटो मैंने स्क्रीनशॉट लिया है। ओके दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे नीचे चार आइकन है। पहला आइकन शेयर का है, दूसरा आइकन और डिटेल का है। ओके दोस्तों, लेकिन मुझे डिटेल में नहीं जाना, मुझे जाना है तीसरे आइकन में जो कि डिलीट के बगल में। आप इस पर जैसे ही जाएंगे ये क्या करेगा, इस फोटो के सारे फ्रेम को कवर करेगा और ये चीज़ को सर्च करेगा, ये चीज़ कहाँ मिली है। ओके दोस्तों, और ये आपको वहाँ पे रीडायरेक्ट कर देगा। ओके दोस्तों, यानी कि इन केस इसका कहने का मतलब है आप सर्च कर सकते हैं बहुत सारे चीज़ें फ़ोटो के दम पे। आप जैसे गूगल पे सर्च कर रहे हैं टेक्स्ट लिखकर, वैसे ही यहाँ पे आप फ़ोटोज़ के दम पे बहुत सारी चीज़ें सर्च कर सकते हैं। ओके दोस्तों, जो कि काफ़ी कूल फीचर है। ओके दोस्तों, यूज़ कीजिएगा, ये फीचर काफ़ी amazing है। इसके अलावा चलिए दोस्तों एक बार एक काम करते हैं, कुछ चीज़ सेटिंग आपकी कैमरा में जाके भी देख लेते हैं जो कि काफ़ी कूल रहती है। बहुत सारी सेटिंग्स के बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, आपको शायद पता ना हो। ओके दोस्तों, बहुत सारी सेटिंग आपको यहाँ पे मिल जाती हैं दोस्तों।
जैसे कि वॉल्यूम बटन फंक्शन। ओके दोस्तों, ये आपका वॉल्यूम बटन पे डिपेंड करता है, जूम इन जूम आउट, इस तरीके से आप इनको सेट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे कि अगर वो कॉन्ट्रास्ट वगैरह के बारे में जानना, ये सारी चीज़ें आप डेली बेसिस पे यूज़ करें। कॉन्ट्रास्ट हो गया, सैचुरेशन हो गया, शार्पनेस हो गया, इन सब चीज़ों को आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। पिक्चर क्वालिटी ये आप डिपेंड है, अगर आपकी स्टैंडर्ड या लो है तो आप उसे हाई कर सकते हैं। कैमरा फ्रेम भी आप कर सकते हैं। कुछ लोगों का कैमरा फ्रेम ज़्यादातर फ्रेम जो रहता है सिक्सटीन बाई नाइन रहता है, लेकिन आप उसे एटीन बाई नाइन कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपके जो ऊपर का चार्जिंग वाली जो लाइन होती है, मेन्यू बार वगैरह जो इसे बोलते हैं, उसको आप क्या कर सकते हैं, उसको आप कैमरा में इंक्लूड कर सकते हैं, जो कि काफ़ी कूल लगता है। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इन सब सेटिंग्स के बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिवाइस वाटरमार्क। ओके दोस्तों, सेव लोकेशन इन्फो जो कि मैं बता चुका हूँ, सेव लोकेशन इन्फो वो होता है जैसे ही आप किसी फ़ोटो को खींचेंगे उसकी लोकेशन आपको पता चलेगी कि ये फ़ोटो कहाँ खींचा गया है। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है मैं बहुत सारी सेटिंग्स आपको बता चुका हूँ, आपको ये वीडियो अब ज़रूर पसंद आई होगी। अगर इनकेस आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी amazing वीडियोस के साथ, जिसमें होंगी बहुत सारी tips, tricks, apps review and बहुत कुछ। तो दोस्तों मैं विशाल अग्रवाल आप सबसे अलविदा लेता हूँ। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।